Hello friends, welcome to my YouTube channel Paradise Tree. I am Suchita Mishra, motivational speaker and life coach. दोस्तों, आज मैं जिस टॉपिक पर आपसे बात करने जा रही हूँ वो बहुत ही कॉमन बट इंपॉर्टेंट टॉपिक है, वो है Anger. कहा जाता है कि क्रोध पतन का वो रास्ता है जिसे इंसान खुद अपने लिए तैयार करता है। और मजेदार बात यह है कि इस बात से हम सभी लोग वाकिफ हैं, फिर भी अपने क्रोध पर नियंत्रण नहीं कर पाते। इस टॉपिक पर आपसे बात करने से पहले मैंने कई सारे वीडियोस देखे जिसमें तमाम जानकारों ने ये कहा है कि क्रोध जो है वो आता नहीं है, वो किया जाता है। मतलब हम क्रोध को करते हैं, वो हमें नेचुरली आता नहीं है। लेकिन मेरी राय इस मामले में थोड़ी सी अलग है, क्योंकि अगर क्रोध एक स्वाभाविक संवेदना ना होती तो ये पशु और पक्षियों में कभी ना देखी जाती। जी हाँ दोस्तों, क्रोध सिर्फ मनुष्यों के अंदर ही नहीं होता बल्कि पशु और पक्षियों में भी होता है। आप लोगों ने भी शायद नोटिस किया होगा इस चीज को। इंसान के लिए एक बेहतर बात यह है कि वो क्रोध को अपने वश में कर सकता है। अब कैसे कर सकता है इस पर आपसे आगे बात करूंगी। उससे पहले आपके साथ में एक छोटी सी कहानी शेयर करती हूँ। एक बार एक धनवान व्यक्ति एक संत के पास पहुंचा और जाकर बोलने लगा कि गुरुजी, मेरी सेहत बहुत खराब रहती है, मेरी पत्नी मुझसे बहुत ज्यादा झगड़ा करती है, मेरा भाई मुझे कुछ नहीं समझता और मेरा नौकर भी बहुत कामचोर है। बताइए मैं क्या करूं, मेरे लिए कोई समाधान बताइए। गुरुजी ने कहा अपनी कुंडली दिखाओ। कुंडली देखकर गुरुजी ने कहा, ओफो, मैं कुछ भी नहीं कर सकता, तुमने यहाँ आने में बहुत देर कर दी है। वो शख्स गुरुजी की बात सुनकर एकदम घबरा गया, बोला गुरुजी ऐसा क्या है मेरी कुंडली में, बताइए मुझे। गुरुजी बोले तुम्हारे पास सिर्फ 10 दिन ही बचे हैं। ये सुनकर वो शख्स एकदम घबरा गया और गुरुजी के पैर पकड़कर गिड़गिड़ाने लगा कि गुरुजी प्लीज मुझे कोई समाधान बताइए। गुरुजी ने कहा मृत्यु को आज तक भला कौन टाल सका है, तो मैं तुम्हारे लिए क्या कर सकता हूँ, जाओ ये जो 10 दिन है इनको हंसी खुशी जी लो। वो शख्स निराश होकर के अपने घर चला गया और घर में रहते हुए उसे एक दिन याद आया कि उस दिन वो गुरुजी से मिलने गया था तो उनकी दक्षिणा देना भूल गया था। तो 9वें दिन वो गुरुजी के पास वापस पहुंचा और बोला कि गुरुजी मैं आपके लिए दक्षिणा लेकर आया हूं, उस दिन आपको बिना दक्षिणा दिए ही लौट गया था, कल मेरा आखिरी दिन है और मैं अपने सर पर कोई और पाप लेकर के नहीं जाना चाहता। गुरुजी मुस्कुराए और बोले कि अच्छा ये बताओ अब तुम्हारे परिवार में सब लोग कैसे हैं? वो शख्स बोला गुरुजी मेरी पत्नी और मेरा भाई तो बहुत अच्छे हैं, वो मुझे बहुत प्यार करते हैं, एक मैं ही था जो अपने गुस्से की आग में कभी भी उनको देख ही नहीं पाया, उनके प्यार को, कि वो मुझे कितना प्यार करते हैं। उन्होंने कहा तुम्हारा नौकर कैसा है? तो बोला नौकर भी मेरा ठीक ठाक ही है। गुरुजी बोले कि यही तुम्हारी समस्या का समाधान था। वो शख्स बोला मैं कुछ समझा नहीं।
गुरुजी बोले, तुम कब मरोगे ये मैं नहीं जानता, मैंने तुमसे झूठ बोला था, लेकिन तुम आज तक जितनी समस्याओं से जूझ रहे थे उसकी जड़ सिर्फ और सिर्फ तुम्हारा क्रोध था। क्रोध के आगे तुम किसी की भी बात नहीं सुनते थे, अपना सारा गुस्सा अपनी पत्नी, अपने भाई और अपने नौकर पर उतार दिया करते थे। इसकी वजह से तुम्हारे रिलेशनशिप उनके साथ में खराब होने लगे और साथ ही टेंशन इतनी ज्यादा बढ़ गई कि तुम्हारी सेहत पर भी उसका बुरा असर पड़ने लगा। तो यही तो होता है दोस्तों हम सबके साथ भी, हम सबकी जिंदगी में भी क्रोध जब हम पर हावी होता है तो हम कुछ भी नहीं देखते, किसी को भी कुछ भी कह देते हैं। उस एक पल के क्रोध की वजह से हमारे तमाम रिश्ते खराब हो जाते हैं, हमारी सेहत बुरी होती है, शारीरिक नुकसान तो हम झेलते हैं, मानसिक नुकसान भी झेलते हैं, हर वक्त तनाव की स्थिति में रहते हैं। अब एक बड़ा सवाल यह है कि इस पर नियंत्रण कैसे किया जाए, क्योंकि क्रोध के नुकसान के बारे में तो बहुत लोग बताते हैं लेकिन सॉल्यूशन पर बात नहीं करते। तो सॉल्यूशन सिर्फ और सिर्फ एक है, वो है पेशेंस। अब पेशेंस तो आपके स्वभाव का अगर हिस्सा नहीं है तो आप पेशेंस लाएंगे कैसे? तो इसके लिए थोड़ी सी मेहनत आपको करनी पड़ेगी, थोड़ी सी प्रैक्टिस की जरूरत है कि जब भी आपको गुस्सा आए और आपका मन करे कि सामने वाले का सिर फोड़ दूं, सामने वाले को चार गालियां सुना दूं, उल्टा सीधा जो भी कुछ कहने का मन करे, उस समय पर अपने मन में 2-3 बार बोलिए पेशेंस पेशेंस पेशेंस। मन में सोच लीजिए कि जवाब तो दूंगा या दूंगी, मगर कल दूंगी, इससे कल निपटूंगी, थप्पड़ मारना होगा तो कल मारूंगी, चार गालियां देनी होंगी तो कल दूंगी, लेकिन आज नहीं बोलूंगी, इस वक्त में नहीं बोलूंगी। आप ऐसा करके तो देखिए, अगले दिन आपका गुस्सा आपके अंदर उस लेवल पर रहेगा ही नहीं। मैं गारंटी देती हूं आपको इस बात की, क्योंकि गुस्सा जो है वो उस धुएं की तरह होता है जो कभी भी एक जगह पर टिक कर नहीं रह सकता, कुछ समय बाद वहां से निकल ही जाता है। गुस्से का जो लेवल आपका आज है, अगर आप उसे कल के लिए छोड़ देंगे तो कल वो लेवल उसका नहीं रहेगा। याद रखिए दोस्तों, गुस्सा एक सहज स्वभाव हो सकता है, आपके पारिवारिक माहौल का भी वो आपके अंदर असर हो सकता है, लेकिन उस पर रिएक्शन करना या ना करना ये सिर्फ आपके हाथ में है। आप अगर उस पर रिएक्शन ना करना उस वक्त में सीख गए तो समझिए धीरे धीरे आपका गुस्सा खुद काबू होने लगेगा। इसके अलावा स्ट्रेस बहुत बड़ी वजह है गुस्से की। जो लोग ज्यादा, जिन पर काम का बर्डन रहता है, ज्यादा प्रेशर में रहते हैं, या जिनके घर में ज्यादा क्लेश और कलह रहती है, किसी भी वजह से अगर उनके अंदर स्ट्रेस रहता है तो भी वे चिड़चिड़े हो जाते हैं और उनके अंदर गुस्से वाला स्वभाव उनका हो जाता है। तो ऐसे लोगों के लिए meditation बहुत जरूरी है। मैं अपने हर वीडियो में आप लोगों से कहती आई हूं कि meditation को अपनी जिंदगी में जरूर लेकर आइए।
आज फिर आपसे एक बार कहती हूँ कि 10 मिनट का meditation हर शख्स को करना चाहिए अगर आपको stress free life actually जीनी है। तो कैसा लगा मेरा ये वीडियो मुझे कमेंट सेक्शन में बताना मत भूलिएगा, अपने सजेशंस भी जरूर दीजिएगा। आज के लिए सिर्फ इतना ही। Bye, stay safe, stay happy and yes, have patience. Bye.